हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes और मैं हूं बच्चों आपका केमिस्ट्री मेंटर प्रज्वल सिंह। तो आज बच्चों हम देखेंगे आपका केमिस्ट्री का लेक्चर जो कि बारहवां होगा बच्चों, और उसमें हम क्या पढ़ेंगे, फ्रैंकल और साठ के दोष। तो आइए हम स्टार्ट करें। तो सबसे पहले बच्चों हम आपका क्या पढ़े हैं, रसायन विज्ञान, केमिस्ट्री। तो बच्चों उस दिन हमने डिस्कशन कर लिया था कि आपके दोष तीन प्रकार के होते हैं। एक क्या होता है, स्टोइकियोमेट्री होता है बच्चों। आपके दोष के बारे में बच्चों हम पढ़ रहे थे। दोष बच्चों तीन प्रकार के, एक क्या था, स्टोइकियोमेट्री दोष था बच्चा, और दूसरा क्या था, नॉन स्टोइकियोमेट्री, नॉन स्टोइकियोमेट्री दोष। और बच्चा जो हमने तीसरा देखा था वो क्या था बच्चा, आपका अशुद्धि दोष। तो ये तीन दोष के विषय में बच्चों हम देख चुके थे। तो स्टोइकियोमेट्री दोष क्या होता है बच्चों, कि आपको पता है कि इस चैप्टर में हम एक क्रिस्टल का अध्ययन कर रहे हैं, वह आपका है आयनिक क्रिस्टल। क्या है बच्चा, आयनिक क्रिस्टल। और स्टोइकियोमेट्री दोष, तो आयनिक क्रिस्टल में बच्चा आप ही बताइए, अगर आपका कोई आयनिक क्रिस्टल होगा, कहने का मतलब आयनिक ठोस होगा, उसमें आपके जो अवयवी कण होंगे आयंस होंगे, और आयन क्या होंगे बच्चा, अवयवी कण आपके आयन होंगे। और आयन बच्चा दो प्रकार के होते हैं, एक क्या होता है आपका धनायन होता है, एक क्या होता है बच्चा धनायन होता है, और एक क्या होता है बच्चा ऋणायन होता है। क्या इतनी बातें कंफर्म हुई? हाँ। तो यहां पर देखिए बच्चों, स्टोइकियोमेट्री दोष किसे हम कहेंगे, स्टोइकियोमेट्री दोष को कहते हैं हम रस समीकरण मिति दोष। अब है ये क्या, अगर <coughs> हम क्या कहेंगे बच्चों, रस समीकरण मिति दोष कहेंगे। अगर आपका धनायन और ऋणायन का अनुपात बच्चों क्रिस्टल में क्या है, समान है, धनायन और ऋणायन का अनुपात बच्चों क्रिस्टल में क्या है, समान है, तो उसे हम क्या कहेंगे, रस समीकरण मिति दोष, मतलब स्टोइकियोमेट्री दोष कहेंगे। अब आपके सामने क्वेश्चन उठेगा कि हम ये कैसे पता करेंगे। तो सबसे पहले बच्चों ध्यान दीजिए, <coughs> कब सर, तो बच्चों अब ध्यान दीजिए कि सही में अरे पूरा फ्लो बिगड़ गया, थोड़ा पानी दे दीजिए, इसको पॉज करें, माफ करें यार सर, इतना मस्त चल रहा है ना। तो बच्चा देखिए यहाँ पर हम देखें रस समीकरण मिति दोष, तो रस समीकरण मिति दोष या स्टोइकियोमेट्री दोष इसे हम कब कहेंगे? अगर आपके धनायन और ऋणायन का अनुपात बच्चों क्या है, समान है। कहने का मतलब अगर आपकी क्रिस्टल में जो आपके बच्चों धनायन है और ऋणायन क्या है, इक्वल है, समान है, तो उसे हम क्या कहेंगे, स्टोइकियोमेट्री दोष कहेंगे। अगर यही बच्चों क्या हो आपके हो जाए असमान हो जाए, मतलब धनायन का अनुपात कुछ और और ऋणायन का अनुपात कुछ और, मतलब बच्चों धनायन की संख्या कुछ और ऋणायन की संख्या कुछ और, मतलब धनायन और ऋणायन का अनुपात बच्चों क्या हो जाए, असमान हो जाए, अस्थिर हो जाए, तो उसे क्या कहेंगे, नॉन स्टोइकियोमेट्री दोष, अरस समीकरण मिति दोष कहेंगे। अब तीसरा है बच्चों अशुद्धि दोष। अशुद्धि दोष क्या होता है आपको पता है कि जब हम क्रिस्टल में, जब हम क्रिस्टल को बनाते समय उसमें कोई नया पदार्थ, कोई दूसरा पदार्थ मिला देते हैं, कोई अशुद्धि मिला देते हैं, तो क्रिस्टल के अवयवी कण उन <coughs> तो क्रिस्टल के अवयवी कण बच्चों, कुछ अवयवी कण उन अशुद्धियों द्वारा क्या होते हैं, विस्थापित हो जाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, अशुद्धि दोष कहते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या देखा बच्चा, इसमें बच्चों धनायन, धनायन और जो ऋणायन की संख्या होगी बच्चा क्या होगी, समान होगा। जो धनायन और ऋणायन की संख्या बच्चा क्या होगी, समान होगा, मतलब बच्चा जो यहाँ से निकल के आएगा इनका अनुपात क्या रहेगा बच्चा, स्थिर रहेगा। इनका अनुपात क्या रहेगा आपका, स्थिर रहेगा। क्या इतनी बातें आई समझ में? और नॉन स्टोइकियोमेट्री बच्चा जो धनायन होगा डज नॉट इक्वल टू किसके होगा बच्चा, ऋणायन के। मतलब कहने का ये बात आई आपके सामने, क्या आई कि धनायन और ऋणायन का बच्चा जो अनुपात होगा वह क्या होगा आपका, अस्थिर होगा। क्या होगा बच्चा, अस्थिर मतलब असमान होगा। और अशुद्धि दोष बच्चा क्या होगा, अशुद्धि दोष कैसे उत्पन्न होगी, अशुद्धि मिलाने से। किससे उत्पन्न होगी, अशुद्धि मिलाने से। क्या इतनी बातें आई समझ में? तो आइए अब स्टोइकियोमेट्री दोष बच्चा कितने प्रकार की होती है, तो ये दो प्रकार की होती है और इसके संबंध में हम लोग डिस्कशन करें। तो बच्चों अब देखिए स्टाइक तो बच्चों जो स्टोइकियोमेट्री दोष होती है वो दो प्रकार की, ये प्रीवियस लेक्चर में हम देख चुके हैं क्या क्या होता है। एक होता है रिक्ति दोष होता है बच्चों, और एक क्या होता है आपकी अंतराली दोष होता है। और रिक्ति दोष कब होता है ये आप पढ़ चुके हैं कि जब कोई धनायन और ऋणायन, जब धनायन और ऋणायन क्रिस्टल के अवयवी स्थान, अपने अवयवी स्थान को छोड़ करके क्रिस्टल से बाहर चले जाए तो क्या बन जाती है, रिक्ति बन जाती है। तो उसे हम क्या कहते हैं, रिक्ति दोष कहते हैं। जैसे हम एक बार आपको समझा दे रहे बच्चा, यहाँ पर ध्यान दीजिए। सपोज कहते करते यहाँ पर कोई बच्चा आपका क्रिस्टल है, it's your crystal, you can see here. तो बच्चा देखिए यहाँ पर आपका धनायन हो सकते हैं, सपोज करते हैं आप एन ए प्लस है, यहाँ आप सी एल माइनस है, और यहाँ आप क्या बच्चा एन ए प्लस है, और यहाँ आप क्या है सी एल माइनस है, यहाँ पर क्या एन ए प्लस है, और यहाँ क्या है सी एल माइनस है। अगर बच्चा यहाँ से देखिए एन ए कितने, एक दो तीन, सी एल एक दो और तीन, दोनों का अनुपात स्थिर है कि नहीं? हाँ। अगर यहाँ से हमने क्या किया, यहाँ से कोई एक एन ए और कोई बच्चा सी एल, कोई एन ए और कोई सी एल, मतलब कोई धनायन या ऋणायन क्रिस्टल से बाहर चला गया। इसके पहले धनायन का अनुपात कितना था बच्चा एन ए का और सी एल का, तो बच्चा बताइए एन ए कितने थे, तीन थे, और सी एल कितने थे, तीन थे। कहने का मतलब दोनों का रेशियो कितना आ रहा था, वन था। और जब ये क्रिस्टल से बाहर चले गए तो एन ए भी बच्चा कितने रहा, दो रहा, और सी एल बच्चा कितना रहा, दो रहा। अब इनका जो रेशियो निकलेगा वन रेशियो कितना आएगा बच्चा, वन आएगा। तो क्या दोनों स्थितियों में समान है? हाँ, अगर समान है तो हम इसे क्या कहेंगे, रस समीकरण स्टोइकियोमेट्री दोष कहेंगे। और इसमें क्या होगा बच्चों, क्या बन रहा है आपकी, ये क्या बन रहा है बच्चा, ये आपकी बन रही रिक्ति। क्या बन रही है आपकी रिक्ति। तो इसे हम कौन सा दोष कहेंगे, रिक्ति दोष कहेंगे। इतनी बातें आई समझ में? हाँ। अगर बच्चा यहीं पर हमने क्या किया, आपका कोई दूसरा क्रिस्टल आपको दिखा रहे बच्चा, देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको एन ए प्लस और सी एल माइनस है। सपोज करते हैं कि एन, कोई एन ए कहाँ पर आ जाए, जो आपकी अवयवी कण है बच्चों उनके बीच में क्या पाई जाएगी, आपकी जगह पाई जाएगी, उसे हम कहते हैं अंतराकाश। क्या कहते हैं बच्चा, अंतराकाश। अगर कोई धनायन कहाँ पर चला है, क्रिस्टल के अंतराकाश में चला जाए, तो उसे हम क्या कहते हैं, अंतराकाशी दोष कहते हैं। क्या कहते हैं, अंतराकाशी दोष कहते हैं। तो यहाँ पर सपोज करते हैं ये एन ए भाई साहब कहाँ पर चले आए, इस क्रिस्टल के अंतराकाश में चले आए। क्या आपके धनायन और ऋणायन के अनुपात में चेंजिंग हुआ, नहीं हुआ, तो इसे हम क्या कहेंगे, रस समीकरण मिति दोष, स्टोइकियोमेट्री दोष ही कहेंगे। अब बच्चों इसे हम क्या कहेंगे, अंतराली दोष। क्यों बच्चे अंतराकाश में चल गया ना, तो अंतराकाशी दोष भी कह सकते हैं बच्चा, अंतराकाशी दोष। अब बच्चों आपका जो रिक्ति दोष है ना, इसी को हम क्या कहते हैं, साटकी दोष। क्या कहते हैं बच्चा आपका, साटकी दोष। और जो अंतराकाशी दोष है बच्चा, इसे हम क्या कहते हैं आपका, फ्रैंकल दोष। क्या कहते हैं आपका, फ्रैंकल दोष। तो ये दोनों बच्चा यहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे कि अंतराकाशी दोष और फ्रैंकल दोष क्या होता है। तो आइए हम स्टार्ट करें। तो बच्चा यहाँ पर आपसे थोड़ा गौर कीजिए कि फ्रैंकल दोष और अंतराकाशी दोष में, मतलब साटकी दोष और फ्रैंकल दोष में बच्चा क्या डिफरेंस है, ये आपके एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन आता है दो नंबर का। तो ये हेडिंग बच्चा क्या आपका इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चा। तो आओ इसको हम करके देखिए कैसे ये होता है। तो देखिए बच्चा, अभी हमने देखा कि जो साटकी दोष होता है उसे हम रिक्ति दोष कहते हैं। क्या कहते हैं, रिक्ति दोष कहते हैं। मतलब रिक्ति कब बनेगी, जब समान संख्या में धनायन और ऋणायन क्रिस्टल से बाहर जाए। जब समान संख्या में धनायन और ऋणायन क्रिस्टल से क्या जाए, बाहर जाए, तो बनेगी आपकी रिक्ति। मतलब साटकी दोष में हम पहला पॉइंट लिख सकते हैं, साटकी दोष में, साटकी दोष में समान संख्या में, समान संख्या में धनायन व ऋणायन, समान संख्या में धनायन व ऋणायन क्रिस्टल से, क्रिस्टल से बाहर चले जाते हैं। सामान्य संख्या में धनायन और ऋणायन बच्चा क्या चले जाता है, क्रिस्टल से बाहर चले जाते हैं। और आपको फ्रैंकल दोष मतलब अंतराली दोष मतलब अंतराकाशी दोष मतलब विस्थापन दोष, ये बच्चा क्या होता है, ये क्या होता है? तो इसमें बच्चा हमने देखा था कि कोई धनायन कहां पर आ रहा था, आपके अंतराकाश में चला जा रहा था। तो इसमें हम क्या कहेंगे बच्चा, फ्रैंकल दोष में, फ्रैंकल दोष में धनायन क्रिस्टल के अंतराकाश, क्रिस्टल के अंतराकाश में प्रवेश कर जाता है। कहा बच्चा, क्रिस्टल के अंतराकाश में क्या कर जाता है, प्रवेश कर जाता है। अब बच्चों दूसरा पॉइंट आप ध्यान दीजिए कि फ्रैंकल दोष में किसका निर्माण होता है बच्चों, रिक्ति का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है, रिक्ति का निर्माण होता है, ये तो आपको पता ही होगा। और आपका सॉरी सॉरी आपका बच्चा जो साटकी दोष होगा उसमें क्या होगा, बिंदु का रिक्ति का निर्माण होगा। किसका निर्माण होगा, रिक्ति का निर्माण होगा। और, और इसमें भी क्या होगा बच्चों, इसमें भी आपके क्या निर्माण होगा, रिक्ति का निर्माण होगा। तो ये आप जानते रहिए बच्चों। तो ठीक है बच्चों, अब दूसरा पॉइंट क्या हो सकता है बच्चों, यहां पर आप ध्यान दीजिए कि जो साटकी दोष होगा बच्चों, इसमें किसका निर्माण होगा, रिक्ति का निर्माण होगा, क्योंकि धनायन और ऋणायन क्रिस्टल से क्या गए, बाहर गए हैं, तो इसको रिक्ति दोष भी कहते हैं बच्चों। साटकी दोष को रिक्ति दोष, साटकी दोष को रिक्त दोष भी कहते हैं। और इसमें बच्चा बताइए, रिक्ति का निर्माण तो इसमें भी हुआ है, हुआ है कि नहीं? अगर कोई आपका धनायन होगा क्रिस्टल के अंतराकाश में जाएगा, लेकिन बच्चा रिक्ति का जो निर्माण हुआ है ना वो एक हुआ है, अगर एक गया तो एक ही हुआ, लेकिन इसमें क्या रिक्ति की संख्या ज़्यादा है, तो इसको बच्चों क्या कहते हैं, रिक्ति दोष कहते हैं। इसको बच्चों हम रिक्ति दोष नहीं कहते। क्यों? क्योंकि जो आपके रिक्ति का निर्माण हुआ है वही आपका धनायन कहाँ आपके अंतराकाश में गया है, और अंतराकाश अपोजिट बच्चा क्या हो सकता है, आपकी अवयवी स्थान पर अपने आ सकता है, इसलिए हम उसे क्या कहेंगे, अंतराकाशी दोष कहेंगे। इसे अंतराकाशी दोष कहते हैं। इसे अंतराकाशी दोष भी कहते हैं। अब बच्चा बताइए, थर्ड पॉइंट हम आपका लेते हैं कि अगर कोई क्रिस्टल है और उसमें धनायन भी निकल रहा है, ऋणायन भी निकल रहा है, मतलब धनायन और ऋणायन का आकार लगभग क्या बच्चों समान है, तभी दोनों निकलेंगे। अगर इनके आकार में बहुत अंतर पाया गया तो केवल धनायन अंतराकाश में जाएंगे, क्योंकि ऋणायन का आकार बड़ा होगा, ऋणायन का आकार धनायन की तुलना में क्या होगा, बड़ा होगा, इसलिए जो धनायन होगा वो कहाँ जाएगा, क्रिस्टल के अंतराकाश में जाएगा, और जो ऋणायन होगा वो अपनी जगह पर बना रहेगा। तो इसे हम क्या कहेंगे बच्चों, थर्ड पॉइंट, शॉटकी दोष में धनायन व ऋणायन का आकार लगभग समान होता है। क्या तो बच्चा लगभग समान होता है। और इसमें थर्ड पॉइंट बच्चा क्या है, इनके आकार में क्या होता है, अंतर होता है। फ्रैंकेल दोष में धनायन व धनायन व ऋणायन के आकार में, धनायन व ऋणायन के आकार में अंतर होता है। तो ये बातें बच्चों आप याद रखिएगा। तीन पॉइंट आपके हो गए। अब बच्चा एक पॉइंट हम और आपका ले रहे हैं यहाँ पर कि अगर आपका कोई क्रिस्टल है और क्रिस्टल से धनायन और ऋणायन क्रिस्टल से बाहर जा रहे हैं तो क्या उसकी घनत्व में कमी आएगी? हाँ, क्योंकि द्रव्यमान तो घट रहा है ना, तो घनत्व में कमी आएगी। तो मतलब शॉटकी दोष में, इस दोष में क्रिस्टल के घनत्व में कमी, क्रिस्टल के घनत्व में क्या आता है बच्चा, कमी आती है। और इसमें फोर्थ पॉइंट क्या है बच्चा, इस दोष में क्रिस्टल का घनत्व अपरिवर्तित रहता है, अपरिवर्तित, अपरिवर्तित रहता है। इस दोष में बच्चा क्या होगा, क्रिस्टल घनत्व में कमी आएगी। क्यों? धनायन और ऋणायन क्या जा रहे हैं, क्रिस्टल से बाहर जा रहे हैं। लेकिन इस दोष में क्रिस्टल घनत्व अपरिवर्तित रहेगा। क्यों? क्योंकि आपका जो धनायन और क्रिस्टल के अंतराकाश में ही गया है, क्रिस्टल से बाहर तो नहीं गया है ना, इसलिए क्या उसका घनत्व बना रहेगा। अब बच्चा एग्जाम्पल की बात कर ले हम आपका, तो आप ध्यान दीजिए बच्चों, एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं कि जो क्षार धातु के हैलाइड होते हैं उनमें क्या पाए जाते हैं बच्चों, आपके शॉटकी दोष पाए जाएंगे। और जो सिल्वर के हैलाइड होंगे उसमें कौन सा दोष पाया जाए, फ्रैंकल दोष पाया जाएगा। तो क्षार धातु के हैलाइड, क्या बच्चा, क्षार धातुओं के हैलाइड, और इसमें बच्चों क्या है, सिल्वर के हैलाइड। क्षार धातु के हैलाइड मतलब बच्चा जैसे N A C L, K C L, C S C L, E T C. और इसे बच्चों A G C L, A G B R, A G I. और बच्चों एक कॉमन जानते रहिए, आपका एक कॉमन जानते रहिए, जो आपका क्या होगा, ए जी बी आर होगा ना, सिल्वर ब्रोमाइड, इसमें आपका फ्रैंकल दोष भी पाया जाता है और शॉटकी दोष भी पाया जाता है। तो इसे बच्चा जानते रहिएगा थोड़ा सा। इसमें क्या होगा, फ्रैंकल दोष भी मिलेगा और शॉटकी दोष भी मिलेगा। ये क्यों मिलेगा, आओ इसका हम डिस्कशन कर लेते हैं, फिर आपका लेक्चर एंड कर। हम देखेंगे आपका कि A G B R silver bromide में साठ <coughs> ऑन कर, अच्छा बंद कर। अब बच्चों में आपका देखेंगे ए जी बी आर में शॉटकी और फ्रैंकल दोष दोनों पाए जाते हैं, क्यों? तो आप जानते रहिए A G B R, A G plus और बी आर माइनस का आकार न तो समान होता है और न तो इनके आकार में बहुत ज़्यादा अंतर होता है, इसलिए यहाँ पर दोनों दोष आपको मिलेंगे। तो हम क्या लिखेंगे इसका आंसर, ए जी प्लस व बी आर माइनस आयनों के आकार में, आयनों के, आयनों का आकार, आयनों का आकार न तो बहुत आयनों के, आयनों का आकार, आयनों के आकार में न तो बहुत अंतर पाया जाता है, न तो बहुत अंतर पाया जाता है। अब बहुत अंतर न पाया जाना मतलब किसका है बच्चों, शॉटकी दोष है। न तो बहुत अंतर पाया जाता है और, और न ही इनका आकार समान होता है। इनका आकार बच्चा क्या होता है, समान होता है। इसलिए इसमें फ्रैंकल व शॉटकी दोष, इसलिए इसमें फ्रैंकल व शॉटकी दोष दोनों पाया जाता है, दोनों पाया जाता है। तो बच्चों इस प्रकार से हमने देख लिया सिल्वर ब्रोमाइड में आपका दोनों दोष मिलेगा। आई होप बच्चों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और बच्चों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हों तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं बच्चों हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए बच्चों जय हिंद और जय भारत।